रश्मी दिसाई भारतिय टेलिविजन पर एक लोगप्रिय नाम है और टीवी पर सबसे ज़्यादा फीस पाने वाली एक्ट्रिसस में से एक हैं। रश्मी दिसाई ने कहा था, मेरी माँ सिंगल पेरिंग थी, हमारी आर्थिक स्थिती अच्छी नहीं थी, मेरी माँ जो भी कमाती थी, उसी से हमारा घर चलता था, हमारे पास दो वक्त की रोटी के लिए भी पैसे नहीं थी, सोलह साल की उम्र में मैंने कमाना शुरू कर दिया एक्ट्रेस ने बताया कि जब वो बच्ची थी तो लोग उन्हें मनहूस कहते थे और गुसे में आकर उन्होंने जहर खा लिया था, हाला कि रश्मी मानती है कि ये उनकी गलती थी क्योंकि वो अपनी कीमत नहीं जानती थी, रश्मी भी कास्टी काउच का शिकार हो चुकी ह उन्होंने एक इंटर्व्यू में कहा था कि जब वो ऑडिशन के लिए गई थी तो वहां मौझूद एक शक्स ने उनकी ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाने की कोशिश की थी, लेकिन अगले दिन उनकी माने उस शक्स की जम कर पिटाई कर दी थी, उस समय रश्मी कतित त शीला पदार्थ मिलाकर उसे बेहोश करने की पूरी कोशिश की लेकिन वो अपने मकसद में काम्याब नहीं हो सका, दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें, और ऐसी ही दिलचस्त जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें.